यह कहानी है 1938 केरली नाम के एक आदमी की Hungarian आर्वी में और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्कल शूटर था जितनी भी नाशनल चैंपियंशिट्स हुई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सबको अल्मस्ट कंट्रिम था कि 1940 में जो ऑलम्पिक्स होने वाले हैं उसमें गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस शूटिंग हैंड बनाना है बेस बनाना है बेस बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस शूटिंग है सिर्ब दो साल का फक्त 1938 में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम चल रहा था क्योंकि वो आर्मी में था तो एक एक्सिडेंट हो गए उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीदना था उसमें एक हैंड ग्रेनेट फट गए और वो हाथ चला गए जो उसका सपना था जो फोकस था सब खत्म उसके पास दो रास्ते थे एक तो ये कि वो बाकी की पूरी जिद्गी रोता रहे और कहीं जा गर गए छुप जाए या अपना जो गोल्ड था जिस पे उसने फोकस किया हुआ तो उसको पकड़ गर गर रखिए तो उसने फोकस किया उसपे नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उसपे जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आंड एक ऐसा हाथ जिससे वो लिख तक नहीं सकता था एक महीने तक उसका हॉस्पिटल में इलाद चला, साथ के ले और सही एक महीने बाद और में ट्रेनिंग शुरू करते ही साथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद, मतलब के 1939 में वो वापिस आया नाशनल चैंपियंशिप्स हो रही थी मही पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे पिस्टोई शूटर्स थे वहाँ पर उन्होंने जहां करके उसको कंगराचुलेट किया वहाँ कि यार देखो ये होता है जजबा ये होती है स्पोर्च्मेंट स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहां पर आए हो हमको देखने के लिए और हमारा होसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहां पर तुम्हारा होसला बढ़ाने में आया है तुमसे लड़ने आया हूँ और competition हुआ बाकि सब बार चितने भी लोग थे वो पंपीट कर रहे थे अपने best hand से ये compete कर रहा था अपने only hand से only hands the man with the only hand Carolyn, शीट कहा लेकि वो यह नहीं रुप गा इसका गोल फ्लियर था कि मुझे इस हाथ को इस कंट्री का नहीं इस पुरी दुनिया का बेस्ट शूटिंग है बनाना है उसने अपना सारा फोकुस अठा कर गे डाला 1940 पर जब ओल्मपिक होने वाले थे लेकिन 1940s के ऑल्मपिक्स कैंसे ज़यो है World War की परसी उसने अपना सारा फोकुस अठा कर गे गठाहः बनाल दिया 1944 में जो अलमपिक्स होने वाले थे उसके उपर और 1944 में जो उलम्पिक्स होने वाले थे वो भी कैंसे दोगे वोल्ड वार की इसे फिर से कैंसे उसने इमना सारा फोकॉस उठा करके डाल दिया 1948 की उलम्पिक्स 1938 में उसकी एज थी 28 साल 1948 में उसकी एज हो चुकी थी 38 एज और जो यंगर जो प्लियर्स आते हैं निकल करके उससे कॉम्पीट करना मुश्किल होता चला जाता है लेकिद मुश्किल नाम का यह वर्ट था ही दी उसकी दिख्तरी वो गया पूरे वर्ड के बेस्ट सुटर्साइए उसका नावन के प्रीपेस प्रीड करिका तरियों से अखले नाप्ली है अखलेra था और क्षिधा लेकिद वह तब भी नहीं रख सा EXT 1952 Olympics दुबारा कॉंपीट किया उसमें और इस बार गोल्ड मेडल कौन जी था गैरली चार साल बार दुबारा से और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया Olympics इस पर्टिकलर कॉंपीटिशन में उससे पहले किसी भी एक्टिक ने लगातार दो गोल्ड मेडल्स नहीं चीते अब किसी भी लूजर के पास से जाओ उसके पास लिस्ट होगी पहानों की कि मैं इस वज़े से फेल हुआ अपनी लाइफ में इस वज़े से मैं कुछ नहीं कर पाया बहुत नबी लिस्ट है उसके पास में हजार वज़े होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है सिर्फ एक वज़े होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा करने की जो वो करने की जो वो करने की जो वो करना चाहता है झाहता है